नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। और फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं deflazacort tablet के बारे में। दोस्तों, deflazacort tablet के बारे में संपूर्ण जाना, जानकारी के लिए, जैसे कि भाई ये जो deflazacort है ये आखिरकार है क्या, साथ ही दोस्तों इसके मुख्य उपयोग क्या-क्या हैं, कहाँ-कहाँ पे इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है, साथ ही दोस्तों कितना इसका डोज दिया जाता है पेशेंट को, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या आते हैं और इस दवाई को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, इन सभी चीज़ों को जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए वीडियो फटाफट स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भाई ये जो deflazacort है ये आखिरकार है क्या। तो दोस्तों deflazacort दवाई का मूल नेम है, जो कि ये जो दवाई है ये ग्लूकोस्टेरॉइड क्लास की मेडिसिन होती है और इंटरमीडिएट एक्टिंग दवाई होती है। दोस्तों वहीं पे बात करें कि भाई मेडिकल स्टोर पे आपको किस नेम से मिलेगी, तो दोस्तों मेडिकल स्टोर पे इसके डिफरेंट ब्रांड नेम आते हैं, जैसे कि defza tablet के नाम से आती है, साथ ही दोस्तों defcort tablet के नाम से आती है। और ये जो टैबलेट की स्ट्रेंथ है वो दोस्तों one M G, six M G, बारह एम जी, अट्ठारह एम जी, चौबीस एम जी, तीस एम जी ऐसे करके आती है। और दोस्तों डी एफ जेड tablet के नाम से भी आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी, आप आसानी से खरीद सकते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि ये जो deflazacort दवाई है आखिर इसका उपयोग किस कंडीशन में और कब किया जाता है। दोस्तों बात करें उपयोग के बारे में, तो दोस्तों इस दवाई का उपयोग मुख्य रूप से इन्फ्लामेटरी कंडीशन, मतलब आपके बॉडी में, पेट में, आंतों से संबंधित, फेफड़ों से संबंधित किसी प्रकार की स्वेलिंग, सूजन है, तब डॉक्टर इस दवाई का उपयोग करते हैं। और दोस्तों एक अगली कंडीशन है immunological disorder. कहने का मतलब है कि आपके अगर इम्यून सिस्टम से जुड़ा किसी प्रकार का डिसऑर्डर है तब भी डॉक्टर इस दवाई का उपयोग करते हैं। तो चलिए अब फटाफट थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं कि ये दवाई कब कब दी जाएगी। तो दोस्तों जो है primary and secondary adrenocortical failure, कहने का मतलब है दोस्तों कि अगर किडनी से संबंधित किसी प्रकार की दिक्कत है, स्वेलिंग आ गई है, तब भी इस दवाई का उपयोग डॉक्टर करते हैं। और दोस्तों रूमेटॉइड डिजीज, जैसे कि दोस्तों रूमेटॉइड आर्थराइटिस को ठीक करने के लिए और एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस को ठीक करने के लिए भी इस दवाई का उपयोग डॉक्टर करते हैं। साथ ही दोस्तों मान लीजिए कि एलर्जी की स्टेट है, जैसे कि दोस्तों उसको जो है ब्रोंकियल अस्थमा है। देखिए जब फेफड़ों से संबंधित किसी प्रकार की दिक्कत होती है, ब्रोंकियल अस्थमा वगैरह, तो फेफड़ों में पानी भर जाता है, वहाँ पे जो है inflammation हो जाता है, तब ये दवाई दी जाती है और बहुत बढ़िया काम करती है। और दोस्तों अगर किसी दवाई के कारण एलर्जी आ गई है जैसे कि शरीर पे चकत्ते निकलना, रैश निकलना, ये कंडीशन एलर्जिक कंडीशन है, तब भी डॉक्टर इस दवाई को देते हैं। और दोस्तों रिस्पिरेटरी डिजीज़ मतलब फेफड़ों से संबंधित, हमारे श्वसन तंत्र से संबंधित किसी प्रकार की दिक्कत है, जैसे कि सार्कोइडोसिस नाम की एक कंडीशन होती है। इसमें दोस्तों क्या होता है कि जो आ, हमारी सेल्स होती हैं उनमें inflammation हो जाता है और वो इकट्ठी होकर क्या करती हैं, लम्प्स बना लेती हैं, जिसको ग्रेनुलोमेटा कहते हैं। और दोस्तों ये जो कंडीशन है सार्कोइडोसिस, ये दोस्तों आपके लंग्स, स्किन, लिम्फ नोड्स में ज़्यादा देखने को मिलती है। और दोस्तों ये आपके आई, लीवर, हार्ट और ब्रेन में भी देखने को मिल सकती है। दोस्तों अगली जो कंडीशन है वो है आंखों से संबंधित अगर किसी प्रकार की दिक्कत है, जैसे कि दोस्तों क्लोरियोरेटिनाइटिस या फिर दोस्तों ऑप्टिक न्यूराइटिस, अगर इस प्रकार की कोई दिक्कत है तब भी डॉक्टर इसका इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों हिमेटोलॉजिकल disorder जैसे कि हॉडकिंस डिजीज़ हो गया या फिर नॉन हॉडकिंस लिम्फोमा या फिर दोस्तों क्रोनिक लिम्फोसाइटिक ल्यूकीमिया, मतलब कैंसर के उपचार में उसमें जो स्वेलिंग आ जाती है तो उसके उपचार में भी इस दवाई का उपयोग करते हैं और बच्चों के केस में भी ये दवाई काफ़ी मात्रा में डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। और दोस्तों जैसा कि हमने वीडियो के शुरुआत में बताया था कि पेट से जुड़ी समस्या, जैसे कि आंतों में जब जो है अल्सरेटिव कोलाइटिस हो जाती है तब भी इस दवाई का उपयोग डॉक्टर करते हैं, जिससे कि वहाँ की जो स्वेलिंग है, inflammation है, उसको कम किया जा सके। तो दोस्तों ये है इसके उपयोग। हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको अदर कंडीशन में रिकमेंड करे। भाई बात कर लेते हैं इसका उपयोग कैसे करना है। तो दोस्तों इसके जो है अगर हम बात करें तो इसको आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें डेली डोज के बारे में तो दोस्तों जो ये deflazacort है, अगर अडल्ट में बात करें तो ज़्यादातर जो है डॉक्टर मरीज को छः एम जी की दवाई लेने की सलाह देते हैं और एक दिन में छः एम जी से लगाकर नब्बे एम जी दवाई पेशेंट को उसकी कंडीशन के अनुसार दी जा सकती है। फ्रेंड्स वहीं पे बात करें भाई इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो साइड इफ़ेक्ट में जैसे कि भूख बढ़ जाना, वेट गेन होना या फिर बार बार पेशाब आना, खांसी और जो है ओबेसिटी बढ़ जाना, अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाना, एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ होना या फिर दोस्तों जो है inflammation of the throat, nasal passages, मतलब गले में या फिर नेजल पैसेज जो हमारा है वहाँ पे किसी प्रकार का जो है inflammation हो जाना। दोस्तों बात करें भाई सेफ्टी एडवाइस के बारे में तो दोस्तों एल्कोहल के साथ में ये दवाई नहीं देनी है। जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं, जो महिलाएं बच्चों को दूध पिलाती हैं, उस केस में भी इस दवाई का उपयोग अपने आप से ना करें। और दोस्तों जिन लोगों को इस दवाई से एलर्जी है या फिर पहले कभी एलर्जी रह चुकी है तब भी इस दवाई को अपने आप से ना लें। तो दोस्तों ये थी जानकारी deflazacort दवाई के बारे में। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो भैया चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक और शेयर करो। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।